दोस्तो इलेक्ट्रिक कार्स का मार्केट इंडिया में दिन बर दिन बरता जा रहा है और ऐसे में अलग अलग कंपनी अपने नए नए इलेक्ट्रिक कार्स लॉंच कर रहा है आज की वीडियो में मैं पांच ऐसे इलेक्ट्रिक कार्स के बारे में बताने वाला हूँ जो कि आप एक affordable price पे अभी के date में खरीच सकते हो लेकिन हाँ उससे पहले अगर आप चैनल पे नए हो तो ऐसे ही नए वीडियो के लिए चैनल को subscribe भी कर दीजे तो हमेशा की तरह Welcome to Auto Info चलिए शुरू करते है इस वीडियो को पहला नमबर पर जाता है वो है Tata Tiago Electric इस कार में आपको दो तरह के battery pack देखने को मिलता है एक है 19.2 kWh का battery जिससे range निकल के आती है 250 km की दूसरा battery pack आपको मिलता है 24 kWh की इससे range आपको मिल जाता है 315 km का अगर बात कर इसका power की तो इसमें दो तरह का motor आपको देखने को मिलेगा एक motor में आपको मिल जाएगा 60 bhp का power और 110 Nm का torque और दूसरा motor में आपको मिल जाएगा 74 bhp का power और 114 Nm का torque safety के अगर बात करें तो इसमें आपको global Nkp की तरप से 4 star का crash test rating मिल जाता है warranty के अगर बात करें तो इसमें आपको मिल जाता है 3 year और 1,25,000 km की warranty और बैटरी में आपको warranty मिल जाता है 8 years और 1,60,000 km की warranty आइसके अगर बात करें तो इसका price start हो जाता है 8.69 lakhs रूपीस से तॉप model की कीमत चला जाता है 11.99 lakhs रूपीस नेक्स चो कार है वो है Tata Tigor EV इस गड़ी में आपको 26 kWh का बैटरी पैक मिल जाता है जिससे रेंज निकल कहाती है 306 km का motor की अगर बात करें तो इसमें आपको एक PMS motor मिलता है जिसमें maximum power मिलता है 74 bhp का और torque मिल जाते है 170 Nm top speed की अगर बात करें तो इसमें आपको 120 km per hour का top speed मिल जाता है 0 to 100 km per hour ये 12.63 seconds में achieve कर लेती है charging की अगर बात करें तो domestic charger से ये 0 to 100% 9.4 hours में charge हो जाती है safety के अगर बात करें तो इसमें global NKP की तरब से 4 star की crash rating मिल जाती है warranty के अगर बात करें तो इसमें आपको मिल जाता है 3 years और 1,25,000 km की warranty और battery में आपको warranty मिल जाता है 8 years और 1,60,000 km का price के अगर बात करें तो इसका price शुरू हो जाता है 12.49 लाक्स रूपीस से और इसका top model का price जाता है 13.75 लाक्स रूपीस next करें Tata Nexon EV Prime इसमें आपको एक 30.2 kWh का battery pack मिल जाता है इससे range निकल के आती है 312 km का motor की अगर बात करें तो इसमें आपको एक PMS motor मिल जाता है जिसे peak power आपको मिल जाता है 127 bhp की और torque आपको मिल जाता है 245 Nm top speed आपको इसमें 120 km पर आवार का मिल जाता है और 0-100 km पर आवार यह 9.9 seconds इसमें achieve कर ले थी safety के अगर बात करें तो इसमें global ncap की तरफ से 5 star की crash rating मिली है charging के अगर बात करें तो यह domestic charger से 9 hours में 0-100% charge हो जाती है अगर warranty की बात करें तो इसमें आपको मिल जाता है 3 years और 1,25,000 km की warranty और battery में आपको warranty मिल जाता है 8 years और 1,60,000 km का warranty price के अगर बात करें तो यह 14.49 रुपीज से शुरू हो जाती है और इसका top model का कीमात आजाता है 17.50 रुपीज next जो car है वो है Tata Nexon EV Max इस car में आपको मिल जाता है 40.5 kWh का battery pack जिससे range निकल के आती है 437 km का power की अगर बात करें तो इसमें आपको peak power मिल जाता है 141 bhp का torque आपको मिल जाता है 250 Nm का top speed आपको मिल जाता है 140 km per hour 0 to 100 km per hour यह सिर्फ 9 seconds में achieve कर लेती है charging की अगर बात करें तो domestic charger से 0 to 100% 15 hours में full charge हो जाती है safety की अगर बात करें तो इस car को मिला है global endcap की तरब से 5 star की crash rating अब next बात करते है warranty की तो इसमें आपको 3 years और 1,25,000 km का warranty मिल जाता है और battery में आपको warranty मिल जाते है 8 years और 1,60,000 km की warranty price की अगर बात करें तो इसका price 16.49 रूपिस से शुड़ू हो जाती है जिससे range निकल काती है 375 km की power की अगर बात करें तो इसमें आपके PMS motor मिल जाता है जिसमें peak power आपको मिल जाता है 148 PHP का और torque आपको मिल जाता है 310 Nm safety की अगर बात करें तो इस car को मिला है global endcap की तरब से 5 star की safety rating next अगर बात करें warranty की तो इस car में आपको मिल जाता है 3 years और unlimited km की warranty और battery pack में आपको warranty मिल जाता है 8 years और unlimited km की warranty price के अगर बात करें तो इसका price start हो जाती है 15.99 रूपिस से और इसका top model का कीमत जाता है 19.19 रूपिस यह थे 5 affordable electric cars जो की आप आज की date में Indian market में खरीच सकते हो तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगए तो वीडियो को like और चैनल को subscribe भी कर सकते हो मिलते हैं ऐसी किसी नए वीडियो में तब तक के लिए goodbye and take care